दोस्तों स्वागत है आपका केडीबी इंडिया पर। दोस्तों आज हो चुका है 30 मई 2020, तो आज की देश भर की टॉप न्यूज लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज। दुनिया इस समय संक्रमण से जूझ रहा है। दुनिया के कई देश इस महामारी से लड़ने के लिए दिन रात इसकी वैक्सीन को खोजने में लगे हुए हैं, जिसमें भारत भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। ऐसे में संक्रमण के खिलाफ जंग में भारत कामयाबी की तरफ लगातार बढ़ता जा रहा है और अगर सब कुछ ठीक रहा तो अक्टूबर के अंत में भारत वैक्सीन बनाने में बाजी मार सकता है। वैक्सीन से इतर दवाओं पर भी भारत में काफी तेजी से काम हो रहा है। संक्रमण के खिलाफ जंग में भारत कामयाबी के बेहद करीब पहुंच गया है। भारत में करीब तीस समूह संक्रमण के खिलाफ टीका विकसित करने की कोशिश में लगे हुए हैं। एक जून से देश में लॉकडाउन बढ़ेगा या फिर खत्म होगा, लॉकडाउन में छूट मिलेगी या फिर सख्ती फिर से बढ़ेगी, सबके मन में अभी इसी तरह के सवाल उत्पन्न हो रहे हैं। इस बीच PM Modi और गृह मंत्री अमित शाह मंथन में जुटे हुए हैं। राज्य की फीडबैक लेने के बाद गृह मंत्री अमित शाह PM Modi से चर्चा करने के लिए पहुंचे हैं। कल केंद्र सरकार लॉकडाउन पर अपने फैसले की घोषणा कर देगी। इस महामारी को रोकने के लिए देश में 24 मार्च से ही लॉकडाउन लागू है। लॉकडाउन 4.0 कल यानी कि 31 मई को खत्म हो रहा है। लॉकडाउन के चौथे चरण में काफी ढील दी गई और कई फैसले राज्यों पर छोड़ दिए गए थे। एक तरफ जहां राज्य सरकार प्रवासी मजदूरों को वापस लाने के लिए प्रतिबद्ध हैं, तो वहीं दूसरी तरफ झारखंड के अधिकारियों का बेतुका रवैया नजर आ रहा है। जी हां, झारखंड के प्रवासी मजदूरों को वापस लाने की जिम्मेवारी सीनियर आईएएस अधिकारी एपी सिंह को दी गई है, लेकिन मजदूरों को लेकर उनके व्यवहार का खुलासा एक वायरल ऑडियो से हुआ है। कथित तौर पर इस ऑडियो में एक मजदूर और एपी सिंह की बातचीत है, जिसमें से मजदूर एपी सिंह से ट्रेन में खाना न मिलने की शिकायत करता है। तो इसके जवाब में एपी सिंह ने मजदूर से फोन पर ट्रेन से कूद जाने की बात कह डाली है। जी हां, हालांकि हम आपको बता दें कि इस ऑडियो क्लिप की सत्यता की पुष्टि नहीं करते हैं। संकट के इस घड़ी में मजदूरों को मदद करने के लिए सरकार और निजी संस्थाएं भी सामने आई है। मजदूरों को वापस अपने प्रदेश लाया जा रहा है ताकि वे अपने घर पहुंच सके। झारखंड में अभी तक करीब तीन लाख प्रवासी मजदूर घर वापस आ चुके हैं। टिड्डियों के झुंड ने शुक्रवार को उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में फसलों को बर्बाद कर दिया। यह सोनभद्र जिला BIHAR, छत्तीसगढ़, झारखंड और मध्य प्रदेश की सीमाओं से जुड़ा हुआ है। टिड्डियों के हमले ने छह राज्यों में फसलों को काफी भारी नुकसान पहुंचाया है, जिसके बाद केंद्र सरकार ने इसे लेकर सोलह राज्यों को चेतावनी जारी की है। उत्तर प्रदेश के कृषि अधिकारियों ने कहा कि शुक्रवार को दोपहर में टिड्डियों का समूह मध्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले के घेरावाल इलाके में पहुंचा और कई गांवों की सब्जियों की खेती को चट कर दिया।
लॉकडाउन का चौथा चरण 31 मई यानी कि कल समाप्त हो रहा है। इसके बाद ज्यादातर राज्य सरकारें सिर्फ कंटेनमेंट जोन में ही प्रतिबंध लगाना चाहती है। अगर केंद्र सरकार अनुमति देती है तो फिर राज्य सरकारें पहले के मुकाबले ज्यादा बाजार खोलने, एक राज्य से दूसरे राज्य तक परिवहन सुविधा को और सुगम बनाने, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ धार्मिक जगहों को खोलने जैसे फैसले लेने पर विचार कर सकती है। एक जून से भारतीय रेल यात्रियों के लिए 200 अतिरिक्त ट्रेन चलाया जा रहा है। ऐसे में अब हर कोई एक कंफर्म टिकट चाहता है ताकि सफर में कोई भी परेशानी ना हो। अब आपकी जरूरत को ध्यान में रखते हुए भारतीय रेल ने टिकट के एडवांस बुकिंग के नियमों में बदलाव किया है। जी हां, भारतीय रेल ने रेल यात्रियों के हक में एक बड़ा फैसला लिया है। यात्री अब सीधे 120 दिन पहले यानी कि चार महीने पहले ही अपनी यात्री की टिकट बुक करा सकते हैं। इससे टिकट मिलने और यात्रा की योजना बनाने में मदद मिलेगी। आपको बता दें कि अभी तक आप सिर्फ एक महीने पहले ही एडवांस बुकिंग करा सकते हैं। BIHAR के 19 जिलों में 90 पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद राज्य में कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर बत्तीस सौ पचहत्तर हो गई है। स्वास्थ्य विभाग की जारी की गई रिपोर्ट के मुताबिक सबसे अधिक जहानाबाद में 19 संक्रमित पाए गए हैं। इसके बाद शेखपुरा में 18, गोपालगंज में 8, मधुबनी में 7, समस्तीपुर में 6, पूर्णिया में 5, जमुई और भोजपुर में 4-4, खगड़िया, लखीसराय और गया में 3-3, औरंगाबाद और बांका में 2-2 तथा मुंगेर, वैशाली, सारण, पटना, नवादा और बक्सर में 1-1 पॉजिटिव समेत कुल 90 मरीजों के संक्रमण की चपेट में आने की पुष्टि हुई है। कश्मीर के मुद्दे पर भारत का साथ छोड़कर पाकिस्तान का साथ देने वाले मलेशिया के पूर्व प्रधानमंत्री महातिर मोहम्मद को बड़ा झटका लगा है। जी हां, पहले तो उनकी कुर्सी छिन गई और अब उन्हें उनकी ही पार्टी ने उसे बर्खास्त कर दिया। महातिर मोहम्मद को उनकी ही पार्टी ने पार्टी के संविधान का उल्लंघन करने का दोषी करार देते हुए बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। आपको बता दें कि कश्मीर मुद्दे और नागरिकता संशोधन कानून पर भारत की आलोचना को लेकर चर्चा में आए मलेशिया के पूर्व प्रधानमंत्री महातिर मोहम्मद को संसदीय सत्र में विपक्ष के साथ बैठने को लेकर पार्टी से निकाल दिया गया। महातिर को जिस राजनीतिक पार्टी से निकाला गया है वह उसी के सह संस्थापक रहे हैं। भारत और चीन के बीच जोर पकड़ रहे सीमा विवाद को हल करने के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के मध्यस्थता करने के प्रस्ताव पर चीन की सरकार ने प्रतिक्रिया दी है। चीन के सरकारी मीडिया के अनुसार चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा है कि चीन और भारत आपसी विवादों को बातचीत और विमर्श के जरिए सुलझाने में पूरी तरीके से सक्षम है और दोनों देशों के पास बातचीत के जरिए मुद्दे सुलझाने का उचित तंत्र मौजूद है। सरकारी समाचार पत्र ग्लोबल टाइम्स में छपे एक लेख के अनुसार ये कहते हुए चीन ने भारत के साथ जारी विवाद को अमेरिका के मध्यस्थता के जरिए समाप्त करने की पेशकश को ठुकरा दिया। चार धाम यात्रा पर जाने के इच्छुक श्रद्धालुओं के लिए खुशखबरी है। जल्द ही आपको चार धाम यात्रा की इजाजत मिल सकती है। फिलहाल उत्तराखंड सरकार को केंद्र सरकार की हरी झंडी का इंतजार है। केंद्र सरकार से हरी झंडी मिलते ही श्रद्धालुओं को चार धाम यात्रा की इजाजत दे दी जाएगी। हालांकि सूबे की मौजूदा स्थिति को देखते हुए अभी सिर्फ सीमित संख्या में ही श्रद्धालुओं को ये अनुमति मिल सकेगी।
दोस्तों आज देश भर की टॉप खबरें बस यहीं तक। कैसे लगा आप लोगों को जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर केडीबी इंडिया पर तो नीचे रेड कलर का बटन होगा, वहां पर क्लिक कर दीजिए, यानी कि सब्सक्राइब कर कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, यानी कि अगले वीडियो में।